हेलो गाइस, वापस से बात करने आ चुका हूँ। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसी संस्था है जो कि अपने आप में खास बन जाती है एक ऐसे टाइम पर जब आप सोचते हैं कि कोरोना वायरस में लॉकडाउन है, लेकिन ये अपने काम बखूबी निभाना जानती है। इसने एक और बखूबी काम कर दिया, कंप्लीट कर दिया उस काम को, और ये काम है सत्रह हज़ार फीट सी लेवल के ऊपर, यानी कि आप समझते हैं कि सत्रह हज़ार फीट जहाँ पे आपको सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की कमी पड़ जाएगी, जहाँ पे हार्श क्लाइमेट होगा, वहाँ पे भी एक ऐसी खतरनाक रोड बना दी है जो कि एक तीर से दो निशाने साबित होने वाली है, मिलिट्री पर्पस के लिए भी और पिलग्रिमेज साइट के लिए भी। दोस्तों ऐसी बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि mansarovar yatra को इसने सुगम बना दिया है, क्योंकि ऐसे दुर्गम रास्तों में काम करके ये हमारी लाइफ को सुगम बनाती है। बीआरओ जैसी संस्था के लिए एक लाइक जरूर बनता है, तो नीचे लाइक कर दीजिएगा। और आज मैं इस टॉपिक पे बात करने वाला हूं कि कैसे होगी कैलाश मानसरोवर mansarovar yatra सुगम और भी सुगम, और डिटेल एनालिसिस लेके आ चुका हूं। मेरा नाम पवन चंद्रा है। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा चैनल Mr. SUNLIGHT, अगर अभी तक आपने उसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा for the latest video updates, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहता हूं। डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह ने क्या कहा यहाँ पर कि बहुत खुश है वो, उन्होंने पिथौरागढ़ से एक फ्लैग ऑफ भी किया, उन्होंने जो बीआरओ के द्वारा जो रोड बनाई उसका इनॉग्रेशन भी करा। तो ये पिथौरागढ़, मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ कि उत्तराखंड में कहाँ से शुरू होती है कैलाश मानसरोवर की यात्रा। ये होती है पिथौरागढ़ से शुरू, पिथौरागढ़ से तवाघाट तक 108 किलोमीटर तक शुरू होती है। धारचूला मान लीजिए आप, वहां से फिर तवाघाट से लेकर आपको घटकरिया जाना पड़ता है, घटियागढ़ जाना पड़ता है, उसके बाद घटियागढ़ से लेकर लेपू ले पास तक जाना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं घटियागढ़ से लेपू ले पास अस्सी किलोमीटर का है। वहां का जो रोड है उसे बनाया है, उसमें से पचहत्तर किलोमीटर बना दिया गया है। अस्सी किलोमीटर का जो पाथ है घटियागढ़ से लेकर ले, लेकू ले पास का, वहां तो ये देखिए लेपू ले पास है, यहाँ पे नीचे गुंजी दिख रहा है ना, इसके आगे ही है घटियागढ़। वहां से अस्सी किलोमीटर का जो डिस्टेंस है उसे बना, उसे जो उसका प्रोजेक्ट था उसमें से पचहत्तर बना दिया गया है, पांच अभी बना देंगे इसी साल के एंड तक। तो बहुत कमाल की चीज है, बाई रोड हर कुछ होगा। जो अस्सी किलोमीटर है साहब, इसमें पांच घंटे लग जाते थे लोगों को, अब सिर्फ तीन घंटे बच जाएंगे हमारे, दो घंटे हम गाड़ी से सफर करेंगे। जहां पे भी पॉइंटर है वो है मानसरोवर, नीचे आप दो लेक दिख रहे होंगे, उस मानसरोवर लेक है। ये बहुत ही लेक बहुत मायने की है, ये सिर्फ बुद्धिज्म के लिए है नहीं, ये सिर्फ बुद्धिज्म के लिए नहीं, हिंदुइज्म के लिए नहीं, बहुत सारे रिलीजन्स के लिए, जापान से बा, बाकी किसी और कंट्री से बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल मान्यता है इस जगह की। तो ये पूरा मैप है, इसमें जो येलो कलर के आप देख रहे होंगे ये है पूरा रूट। और मैं आपको बता देता हूँ कैसे कंस्ट्रक्शन किया गया। कंस्ट्रक्शन बहुत ही मुश्किल होता है, सत्रह हज़ार फीट की ऊंचाई पर अगर आप ऐसे कंस्ट्रक्शन करते हैं दोस्तों, यकीन मानिए इतना आसान नहीं होता है, कहना बहुत आसान होता है। आप ऐसे हार्श क्लाइमेट में देखिए, केदारनाथ की आपको त्रासदी याद होगी, उस टाइम पर भी ऐसे जो काम होते हैं, ऐसे काम हर साल करती है बीआरओ उत्तराखंड के अंदर। इसके बहुत प्रोजेक्ट्स हैं और हर साल ऐसी चीजें होती है। क्लाउड बर्स्ट सिनेरियो तो एक आ, बिल्कुल आम बात हो जाती है मानसून के टाइम पर उत्तराखंड के अंदर, और हर जगह पे आपको लैंडस्लाइड दिखने को मिलेगी जहां पे ऐसे फिर मलबा हटाना पड़ता है, रोड बनाई है वापस मलबा हटाओ, वापस रोड बनाओ, ऐसे काम करने पड़ते हैं। तो दो हज़ार सत्रह में इसका प्रोजेक्ट बिल्कुल स्टार्ट हो गया था, दिन रात मेहनत करी और आज जाकर मतलब आज जाकर जब इनॉग्रेशन हुआ कल फ्राइडे को, तो कैलाश मानसरोवर की यात्रा हमें सुगम दिखने लगी है। दोस्तों ये सुगम हमें इसलिए दिख रही है क्योंकि बीआरओ ने इसे बनाया है। और दूसरी बात, मिलिट्री एक्सरसाइज और सबके लिए आईटीबीपी एसएसबी जो वहाँ पे जाती हैं, वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेज अपनी देती हैं, उनके लिए खास बन जाती है बहुत ज़्यादा। क्योंकि अब देखिए चाइना जैसे रोड्स बनाते जाता है कैलाश मानसरोवर अपने इलाके पर, अपने तिब्बतीन इलाके में उसने पूरे बॉर्डर तक, रेलवेज तक ला चुका है। तो वैसे हमें बहुत इंपॉर्टेंट मिल जाता है स्ट्रेटेजिकली भी कि हम भी ऐसा कुछ करें कि रोड्स अपना पूरा कम्युनिकेशन लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए पूरा रोड्स हो हमारे लिए भी, तो वो तो बहुत अच्छा तरीका है। अब इसमें काम क्या किया गया कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत बार बात कर चुके हैं शी जिनपिंग से भी, और शी जिनपिंग ने भी बहुत अच्छी इसमें डायनेमिक सोच रखी है, डिप्लोमेसी उनकी बहुत अच्छी है कि आप आइए, आपके लिए वीज़ा का प्रबंध हम करेंगे, कि आप जब भी आएंगे तो ऐसा कुछ नहीं है कि मना कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। उसके अंदर पिलग्रिमेज साइट है तो वो हर किसी के लिए, क्योंकि वहाँ पे तिब्बतन लोग भी रहते हैं, वो भी मानते हैं, हिंदुइज्म वाले भी मानते हैं शिवजी भगवान के लिए, तो ये सब कुछ है। तो इस एनालिसिस में हम, हमने ये सीखा कि ये और एक एस्पेक्ट को बहुत बड़ा देगा। अब चार धाम आपने देखे होंगे ना, चार धाम आपने बहुत सुना होगा, उत्तराखंड के चार धाम, यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ या केदारनाथ, यहाँ तो लोग जाते हैं। अब इतना सुगम हो चुका है रास्ता कि देखिए पहले ना पंद्रह सोलह घंटे लगते थे, एक डेढ़ लाख खर्च आता था, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स इसको संभालती थी। अब नहीं होगा ये सब कुछ। अब जब चार धाम यात्रा के लिए लोग जाएंगे तो वो ये ये भी सोच सकते हैं कि हम कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए भी जा सकते हैं दोस्तों, और ये काफी अहम बात हो जाती है इस जगह पर। तो ये मेरा एनालिसिस था इस पूरी वीडियो का। इस पर आपको कैसा लगता है कमेंट कमेंट करिएगा नीचे। Thank you and have a nice day.